इस कारिक्रम के प्रायो जख है समर्पन साथ साथ चलने की साथ कस्मे हर समाज में पति-पत्नी का रिष्टा इन्ही कस्मों वादों के साथ शुरू होता है हर दम, हर कदम बराबरी का तो फिर बेटा और बेटी बराबर क्यों नहीं? बेटों की चाहत इतनी ज्यादा कि हम बेटीओं को कोख में ही मार देते हैं? क्यों और कैसे लोग भूल जाते हैं कि उन्हें भी किसी की कोख में नो महीने तक संजोया गया था? क्यों करते हैं हम फर्क बेटे और बेटी में? शायद जरूरत इन साथ फेरों के अलावा एक और फेरे की है जो बेटे और बेटी का ये फर्क मिटा सके और अब देश के कुछ हिसों से ऐसे सबग भी आने शुरू हो गए हैं जो जो सब्सक्राइब आने दिए सब्सक्राइब नियुक्त आने ये, जो मेरे दाम देखा हैं जब हमारे बेटी हुई थी तो हमें बहुत कुसी हुईती क्योंकि जब बेटी अच्छी है तो कुछी है ना, हमने किसी से अमने घरवालों नहीं कहा कि बेटी क्यों ही, क्यों हमने कहा कि बेटी नहीं है तो बेटा कहांसे हो ना, बेटी इसो जन देती है ना, जब साधी किस से, अगर बलड का ही चाहें तरड की कहांसे होंगी राजस्थान का जिला भरतपूर पुरज मल्की राजधानी बनकर उभरा और अंग्रेजी राज के दौर में ऐसा गड़ बनकर जिसे दुश्मन कभी जीत नहीं सके आजाद भारत में तीन राज्यों से सटा हुआ फिर भी पहचान एक पिछड़े जिले की इसी भरतपूर के रूपवाज ब्लॉक में एक छोटे से गाउं में रहती है रेखा रेखा की जब शादी हुई तो वो सर्फ बारवी पास थी वो खुश्खुस्मत थी कि अनपढ़ होने के बावजूद सास ससुर ने साथ दिया और वो ग्राजुशन तक पढ़ाई पूरी कर सकी रेखा की ये सोच बताती है कि पढ़ाई लिखाई ने अपना काम कर दिया शहर से काफी दूर और हाईवे से भी काफी अंदर बसे गाउं में रहने वाली देखा जान चुकी है कि रोडियों से पैदा हुए अंधिरों को सर्फ शिक्षा की लौ से ही दूर किया जा सकता है आज वो अच्छी तरह समझते है कि हालाद बदलने के लिए शिक्षा ही एक मात्र तरीका है अपने साथ साथ गाउं के भी बहतरी सोच और समझदारी की ये बात औरों को भी समझ में आने लगी है आज पास कि गाउं की दूसरी औरतों को भी लगने लगा है कि पढ़ाई लिखाई की जरुवत केवल अपने सपनों को पूरा करने के लिए नहीं बलकि रहन सहन के सलिख़े में सुधार लाने के लिए भी है इसलिए जिन्हें बेटियां बेहानी है वो तर जागरुख है ही जो बहुवाली है वो भी पीछे नहीं है गाउं बड़ी खामोशी के साथ बदल रहे हैं हलांके पुरिश्वारी सोच के तेवर अब भी बरकरार है लेकिन बदलाव इधर भी आया है गाउं के बुजर्ग मानने लगे हैं कि समय के साथ अपने आपको भी बदलना पड़ेगा दर का काम तो टाइम निकालना पड़ेगा उधर भी करना पड़ेगा गाउं में ये जागरुकता अचानक नहीं आ गई पीडियों से ढोई जा रहे परंपरा को बदलने में शिक्षा और संसकार ने बड़ा एहम रोलादा किया है शिक्षा के ठोज बुनियाद ने ही लगतार जागरुक रहने और कुछ नया सीखने के रास्ते पर आगे बढ़ाया मेरी बच्ची है वो भीएसी कर रही है उसकी चोईस है कि मैं डॉक्टर नी वनू एक वेटी है वो भीए कर रही है उसकी भी ये चोईस है कि मैं बीएड करके एक दिन टीचर वनू तो मैं ये कह रही हूं हे वगवान सब की मनो कामना पूर रो है तो वो अपने पैरों पर खड़ी हो जाए और बेटियों की साथ ही तो मेरे ये विचार है कि मैं जब ही करूं जब मेरी बेटी पैरों पर दिन खुलने से लेकर सांज तक सब कामकाच हुधी करने पड़ते हैं लेकिन समाज और माबाप की नजर में अगर बेटे बेटियों का भेदभाव ना हो तो मेहनत से भरी जिन्दगी भी आसान हो जाती है और बच्चियों को पढ़ाई का मौका भी मिल जाता है गाउं के इही सरकारी पार्ट शालाओं में सबसे पहले बच्चियों के मन में सपने रोपे जाते हैं यहां से जो बीच बोई जाएंगे उन्हें खाट पानी देने का माहौल बनने लगा है गाउं के बच्चे भी बदलते माहौल को समझने लगे हैं और अब उनके भी सपने परवान चबने लगे हैं इस इलाके में बड़ी होती लड़कियां भी समझती हैं कि जिन्दगी में कुछ करना है तो शिक्षा ही वो जरिया है जिससे वो अपने सपनों को सच में बदल सकती है जब आगे बढ़ने का होसला मजबूत हो तो तरक्वी को बांधने वाली दक्यानों सी बेडियां खुद बखुद तूटने लगती है शिक्षा संसकारों की बुनियाद है बेटी और बेटी में भेदभाव को दूर करने की सोच अगर संसकारों में आ सके तो इससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता पुरुश अस्त्री के जीवन में विवा से बड़ी कोई संस्था नहीं इससे बढ़िया कोई दूसरा अफसर नहीं जब ऐसे संसकार को रोपा जाए आखर विवा भी तो एक संसकार है बेटियों के बेहतरी के लिए जमाने के साथ पदम मिलाने को तैयार दिखने वाली रेखाने भी अपनी शादी के समय ही इस संसकार की नीव रग दी थी हम बी एक आते थे और खॉलेज भी जाते थे पढ़ाने जाते थे तो हमने पापाजी शेवला कि पापाजी हम आटमा फेला लेलें के क्यों बात क्यों बेटी कि हम जो भी वगर बती बच्चा उगाँ उसकी जांच नहीं करेंगे भूनत नहीं करेंगे अच्छा तुमारी हिंदू विवाह में जब तक साथ फेरे ना हो जाएं पती पत्नी एक दूसरे के नहीं माने जाते अगनी को पवित्र मानते हुए पती पत्नी का लिया हर फेरा एक संकल्प होता है एक दूसरे को दिया एक वचन होता है इनहीं साथ फेरों के बाद बेटियों को बचाने के लिए लिया गया आठ्वा फेरा आठ्वे फेरे के पहल ने कईयों के मन का फेर खत्म कर दिया महिलाओं को ये समझ में आ गया कि अपनी आने वाली पीड़ी की भलाई के लिए खड़े होने का समय आ गया है अम भी तो बेटी आए फिर आगे अगर हम बेटियों की सरक्षान नहीं करेंगे तो वो लड़के तो सब ऐसे एक वारे गुमेंगे वैसे भी बेटियों की कमी है बेटी बेटी में फर्क के सूच से टकराने वाली रेखा एकलोती में है जिसने आठमा फेरा लिया हो रेखा की शादी के करीब तीन साल बाद हुई कलपना की शादी कलपना ने भी अपनी शादी में एक बड़ी पहल करते हुए आठमा फेरा लिया या पापा जी से बोला था हमने कि साथ फेरिल लगते हैं पनी जी सिसे तुन साथ फेरियोते हैं तो हम पहले बाचित कर ले पादा लासे पैसे कि हमें वह बोले हैं क्या टी थे आप आप या डेखते हैं कि टेलिवीजन पर समझा आप पड़े लिखे होगी कि उन्होंने बोला कि मेरे को तो पता नहीं अगर तू कह रही है चलो पंडी जी बोले थे कि वी साथ फिर होगे फिर उन्होंने बोला कि ऐसे क्यों नहीं आप आप अप अपड़ जाओ और हम इस फिरे को हम लेंगे स्वे रेखा और कल्पना से पहले भी कहीं हुई हो लेकिन ये दोनों अपने आसपास के गाओं की औरतों के लिए मिसाल जरूर बन गई है इसलिए उसको आप पेरे के रूप में उन्होंने नाम दिया है और उसे वो पूरा करेंगे उन्होंने ये संकल्प लिया है आप अप पेरे के रूप में ऐसा नहीं कि बेटियों को बचाने और उनकी जिंदगी बेहतर करने की इस पहल को पुरुश्वादी सोच का विरोध नहीं झेलना पड़ा लिकिन जब नई पीड़ी नहीं इसे मानना शुरू कर दिया तो बड़े बुज़ुर्गों और विवा कराने वाले पंडितों के पास भी समझदारी दिखाने के अलावा कोई चारा नहीं बचा जो हिंदू रीती रिवाज है उसके अंसार साथी फेरे होते हैं और सब्तवधियां साथी बचन दलाए जाते हैं परन्तु आने वाली जो पीड़ी है आजकल भूड़ अत्या अधिक हो रही है यह कन्या भूड़ अत्या को बचाने के लिए यह अगनी के सामने अपने पुत्र एवं पुत्रवधि को मानिये सर्पन साहब यह बचन दलाना चाहते हैं कि हम आने वाले समय में भी कभी भी कन्या भूड़ अत्या नहीं करेंगे भरतपूर के बहुत से गावों में शादी के समय आठ्वा फेरा लेने की कहानी लोगों के जुबान पर चड़ चुकी है आठ्वा फेरे एक संकल्प है ये बेटियों को बचाने का बेटियों की सुरक्षा करने का कि उसके मार्दियम से एक साथ फेरे तो एक पती पतनी के धर्म के निभाने के लिए पढ़ते हैं लेकिन आठ्वा फेरा एक बेटि बचाने के लिए कि वो बेटि मतलब किस तरह से बचाई जाए अगर हमारे परवार में कोई साधी हुई हमारे आसपड़ोस में होगी तो हम अब इस पहल के समर्थन में पुरुष भी खुशी खुशी आगे आने लगे हैं भरतपूर का ही एक और गाउं है पहर सर आज गाउं के सरपंच बच्चो सिंग्जी के बेटे सोहन की शादी है परिवार के महिलाओं में भी इस शादी को लेकर कुछ ज्यादा है उत्सा है क्योंकि इस शादी में भी आठमा फेरा लगने वाला है हम आठमा फेरा इसलिए लवा रहे हैं के हमारा मेसिज पूरे भारत बरस में जाए और इस तरह से जाए के लडकिया हमारी बहुत कम हैं अन पात में आ रही हैं और लडके ज्यादा हो रहे हैं तो इसलिए हमको लड़किन की ज़्यादा जरूत है, तो हम आठमा फेरा बचन के लिए लवा रहे हैं आपसे, तो वानने के ठीक है राजी होगे पंड़ी। आठमे फेरे की ये रोशनी इलाके में धीरे-धीरे ही सही, लेकिन फैलती जा रही है। तभी तो जिले के कुमहेर ब्लॉक के सहे गाउं में हो रही एक और शादी भी बहुत खास बन गई है। यहां एक लड़की के माबाप ने लड़के वालों को आठमा फेरा लगाने के लिए मना लिया है। आठमे फेरे के इस फैसले से घर के महलाओं के चेहरे पर चमक है। जैसे कोई बहुत पुराना सपना पूरा हो गया। माबाप की इस फैसले से बिटिया सोनल भी खुश है। शादी की सभी रस में पूरे रीती रिवाच के साथ पूरी हो रही थी। सोनल की शादी कराने वाले पंडित को नहीं मालूं था कि वो इस शादी में कैसा अनूठा इतिहास लिखने जा रहे हैं। इसकी जानकारी लगी उन्हें फेरे लगवाने से ठीक पहले। यहां की परंपरा के मताबिक फेरे पढ़ते वक्त लड़की के पिता का मंड़क में रहना उचित नहीं माना जाता। इसलिए फेरे शुरू होने से पहले पूरी रिष्टेदारी के बीच सोनल के पिता ने पंडित जी से अपने दिल की बात कही। यह पंडित भी बदलाओ की गयार के समर्थक ही लिकले। यह जो कार हो रहा है यह बहुत बढ़िया हो रहा है और यह अच्छा है अगर समाज में इसका प्रिचार होगा तो समाज सोधार होगा। अपने जो एक फेरा अलग से लगवाया है वो समाज के लिए इस संकल्व का लगवाया है कि कभी समाज में वो व्यक्ति भिरूड अत्या नहीं करेंगे और लड़की लड़का को एक समान समझते हुए और अपने दामपत जीवन को सुख में बनाएंगे और फिर बारी आई फेरों की लिंगन पात है उस पर सबसे ज़्यादा असर पड़ेगा और लड़का और लड़की अगर एक समान रहेंगे तो आगे भी समाज में भी से सुधार हुए आठवा फेरा बगएर शोरगुल शुरू हो चुकी एक खामोश क्रांती जिसमें परंपराओं के खलाफ बगावत भी नहीं हुई और समाज की बेड़ियां भी टूपने लगी आठवा फेरा यानि साथ साथ चलने के साथ कदम में बस एक कदम और जुड़ जाना और एक बेटी की पूरी दुनिया का बदल जाना आठवा फेरा यानि बेटियों की जिंदगी को पंक मिल जाना जिंदगी का खिल जाना किसी के भी सामने हम कभी एक दूसरे का अपमान नहीं करेंगे पती-पत्री के आपसी प्रेम के बीच हम दोनों कभी किसी कुन नहीं लाएंगे इसकारिक्रम के प्रायोजक है समर्पन समर्पन संस्था पूरी तरह से आठमा फेरा लेने वाले दमपत्यों का सम्मान करती है आप खुद या आपका कोई परिचित अगर आठमा फेरा लगाने की मुहिम में शामिल हो रहे हैं तो आप समर्पन संस्था से संपर्क कर सकते हैं समरपन की टीम ऐसे हर विवाह पर प्रेणा के तौर पर हर संभव सहयोग करेगी आप हमसे संपर कर सकते हैं आठमाफेरा एट समरपन डाट कॉम पर